Hello everyone, good morning India. आप सभी लोगों का स्वागत है आपके इस channel पे। तो आज का अपना जो टॉपिक है कि ज़िंदगी में ऐसे बहुत सिचुएशन होगी, बहुत ऐसा मौका आएगा आपकी लाइफ में जब लोग आपको धक्का देना चाहते हैं, गिराना चाहते हैं। अब इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि उस समय में आप कैसे रिस्पॉन्ड करोगे। एक मूवी समान आप फाइट तो कर नहीं सकते, क्योंकि हर कोई व्यक्ति किसी मूवी का हीरो तो होता नहीं है कि कोई आपको धक्का दे रहा है उसको वही मार दिया, या फिर आप, आप कुछ ऐसे स्ट्रॉन्ग विजन के साथ कुछ बात कर दिए कि वो वहीं पे गिर गया। ऐसा तो होता नहीं, नॉर्मल ज़िंदगी में ऐसा नहीं होता है। नॉर्मल ज़िंदगी में कई बार कड़वा घूंट पी, पी के आगे बढ़ना पड़ता है। आप अपने पापा के साथ बैठे हुए हो, एक रिलेटिव्स आए जो आपके पापा से ज़्यादा सक्सेसफुल है या पोजीशन वाइज सोसाइटी में अमीर, मनी वाइज, और वो आपको पापा के पापा के पापा के सामने ही अलग वे में इंसल्ट कर देंगे, आपको समझ भी नहीं आएगा, आपके पापा को समझ आ जाएगा, हो सकता है समय के साथ आपको भी समझ आ जाए, लेकिन वो इंसल्ट कर देंगे। तो ऐसा तो हो नहीं सकता है। हो सकता है पापा के अधिकारी हो, तो कैसे आप क्या वहाँ पर रिप्लाई कर दोगे कि कुछ खराब बोल दोगे? नहीं कर सकते कुछ भी। आपको उस समय सब कुछ सहन करना होगा। इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट है कि ऐसी सब चीज़ों को जब आप सुनते हो, ऐसी सब चीज़ों को जब आप देखते हो, तो आप दूसरे रूम में जाकर रो नहीं सकते, क्योंकि रोना सॉल्यूशन नहीं है। क्या दूसरे रूम में गए और रोने लग गए, रोना सॉल्यूशन नहीं है। आपको इसको हथियार बनाना पड़ेगा। और पता है, कई बार ज़िंदगी में लोगों को कई बार ना एक अपना main goal, main objective clear ही नहीं हो पाता है। ये सब लोग थैंकफुल लोग हैं। थैंकफुल क्यों? क्योंकि ये ना आपका जो सामने जो विजन क्लियर नहीं होता उसको क्लियर करने में हेल्प करते हैं। कई बार आप डिस्ट्रैक्टेड रहते हो, कई बार आपको समझ नहीं आता मैं क्या चाहता हूँ। कुछ लोग, जो लोग आपको इतना खराब, इतना बैड फील कराते हैं कि आपको क्लियर विजन होता है कि आपको क्या करना है, तो उन लोगों को thanks है कि जो आपको इतना क्लियर विजन देते हैं। तो दूसरे रूम में जाकर रोने की नीड नहीं है। आपके पापा रोएंगे क्या? सोचिए आप, आपके पापा रोएंगे क्या? नहीं ना। हाँ, क्योंकि वो ज़िंदगी इतनी देखे तो वो नहीं रोएंगे। ठीक है, आप स्टूडेंट है तो आप रो भी सकते हैं, लेकिन मैं बोल रहा हूँ हथियार बनाने का है और इसको motivation के समान लेना है कि कोई व्यक्ति ये सोचता है कि आप नहीं कर पाओगे, कोई व्यक्ति आपके प्रेजेंट सिचुएशन का मजाक बना रहा है, बस और क्या चाहिए फिर ज़िंदगी में। मेरे को नहीं लगता है कि ना भगवान की नीड है, ना किसी मोटिवेट, motivational speaker की नीड है, किसी की नीड नहीं है इस दुनिया में। कुछ लोगों को रिप्लाई करने के लिए उतना काफ़ी था। कुछ लोग हमको, कुछ लोग हमारी, हमारे अंदर वो आग लगा दिए, अंदर वो हमारी आग लगा दिए। ऐसे हमारे अराउंड में बहुत लोग मिलेंगे। मैं जैसे कि एग्जांपल दिया, हमारे फ्रेंड्स, कॉलेज के प्रोफेसर, कई बार उन लोगों को लगता है कि आपको चीज़ें कोई कुछ डेफिनेशन अगर याद है तो that means you are very good, और कोई डेफिनेशन आपको याद नहीं है that means you are not very good, आप एक गुड स्टूडेंट नहीं हो। डेफिनेशन याद होने से कोई गुड स्टूडेंट होता है नहीं होता है, इसका कोई लेना देना नहीं डेफिनेशन याद होने से।
हमारे एजुकेशन सिस्टम में क्रिएटिविटी के लिए बहुत कम पॉइंट्स हैं। हमारे एजुकेशन सिस्टम में कितनी चीज़ें याद है, रात भर आप पढ़े थे, कुछ चीज़ें आप याद कर लिए, बिना सोचे समझे कुछ चीज़ बोल दी। जैसे मेरा बेटा जो है वो डीपीएस में पढ़ता है, तो उस वो मैं देखता हूँ, अभी तो ठीक है, अब तो, अब तो वो अंडरस्टैंड भी करने लग गया, लेकिन आज से जब दो साल पहले मैं देखता था तो वो ऐसी हर वो चीज़ उसको याद करने के लिए स्कूल से आता था जिसका उसको मीनिंग ही नहीं पता रहता था। और वो बहुत, अब बच्चा है तो प्रैक्टिस कर करके याद कर लेता है, उसको इतना, उसको मतलब इस टाइप का होमवर्क दिया जाता था जो उसको नहीं देना चाहिए। तो हमारा एजुकेशन सिस्टम का प्रॉब्लम है, बट ठीक है, इट्स ओके। तो बस मेरा यही था कि ओवरऑल हर जगह का सिस्टम है, ऐसा नहीं है कि एक, एक स्कूल की बात है, ऐसे ओवरऑल बहुत सारे स्कूलों की बात है जहाँ पे छोटे-छोटे बच्चों को ऐसी ऐसी चीज़ें याद करने को दिया जाता है जिसका मीनिंग उनको पता ही नहीं होता है, और फिर पेरेंट्स लोग, फिर कंपटीशन चालू होता है पेरेंट्स लोग के बीच में। तो जस्ट मैं बोल रहा हूँ वो तो एजुकेशन सिस्टम की बात हो गई। तो आप अपने अराउंड में कोई आपको अगर गिराने की कोशिश कर रहा है, धक्का देने की कोशिश कर रहा है, और धक्का देके गिरा भी दिया, इंपॉर्टेंट है आप कितनी जल्दी उठते हो। और अगर आप गिरते हुए और गिरने के बाद आप यही सोच रहे हो कि यार मेरी ज़िंदगी तो व्यर्थ है, मैं तो कुछ कर ही नहीं पाऊंगा, पता नहीं मैं क्या करूंगा इस दुनिया में, सच में नहीं कर पाओगे। इंपॉर्टेंट है जब आप गिर रहे थे तब आप क्या सोच रहे थे, अलग बात है कि उस समय टाइम बहुत कम था, मोमेंटम टाइम था, गिरते हुए टाइम बहुत कम होता है। जब गिर गए, गिरने के बाद आप कितने जल्दी उठे, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। और कई बार जो रिप्लाई करना होता है वो लॉन्ग टर्म में रिप्लाई करने का बनता है। जिंदगी में कुछ ऐसा कर गुजरो ना कि वो जो आपको जो कुछ बोला था एक दिन आपसे मिलने के लिए टाइम मांगे। क्या बोल रहा हूं, आपसे मिलने के लिए टाइम मांगे, समझ रहे, नजर, नजरे चुराना पड़ जाए उसको आपके सामने, आपको देख, देख ना पाए ऐसे one to one eye contact करके। यकीन मानिए ऐसे सब लोग ना motivation का काम करते हैं, कैटलिस्ट का काम करते हैं। इसलिए ऐसे लोगों को पीठ पीछे गाली देने से कोई मतलब नहीं है। ऐसे लोग जब हमको इंटरनली ये फील कराते हैं कि तुम्हारी औकात नहीं है, तो ठीक है, ठीक है, लेकिन दुनिया में तो हम आए हैं ना कुछ कर गुजरने के लिए, तो ठीक है कर ही डालेंगे। तो एक दिन हम बिग आंसर देंगे। अभी छोटा सा आंसर देके उसको कुछ खराब बोल के, उसके, उसके, उसके फैमिली के बारे में खराब बोल के, ये गुड आंसर नहीं है। बड़ा आंसर देंगे, बड़ा आंसर देंगे, ठीक है, ध्यान रखिए इस चीज़ को। तो कोई भी आपको कितना भी पुश करे, कोई कितना भी धक्का देने की कोशिश करे, गुड रिप्लाई देंगे हम, और one of the best reply, ठीक है। चलो ऐसे एंजॉय करते रहिए आप, अपनी लाइफ को एंजॉय करते रहिए, है ना, और गुड मॉर्निंग इंडिया को ऐसे ही देखते रहिए आप। Okay, thank you.